Magic Kitchen of Krishna Magic for food, passion for food Creation, magic and love for food Magic Kitchen आपके लिए लाते हैं थेर और रस्पीस With Magic Hello Friends, आज हम आपके लिए लेकर आए है Special Healthy Bati Spinach Bati and Churma जिसे हम दाल के साथ सब करेंगे So ये डेलिकेसी है राजस्तान की इसमें हम अपना Innovation, Health include कर रहे हैं Subscribe my channel for more videos Hello Friends हम लेकर आए हैं आज आपके लिए राजस्तान की Special Bati Churma जिसे हम Innovation के साथ देने जा रहे हैं तो ये Bati Churma कैसे बनाते हैं Spinach Bati Churma हम वीडियो में टिप्स और टिक्स के साथ आपको बताएंगे कि ये घर में कैसे बनाएंगे और कितना Soft ये बनता है और कितना Healthy होता है Subscribe my channel वेल आइकन जरू दबाईएगा और अच्छा लगे तो शेयर जरू कीदिएगा हम वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे बनाए जाते हैं Spinach, Bati और चूरमा Tips और टिक्स के साथ में चले Friends, यहाँ पर हमने लिया है Spinach यानि पालक तो इसे हम अच्छे से काट लेते हैं और इसका जड़वाला portion निकाल देते हैं और इसे अच्छे से wash कर लेते हैं बहुत ज़रूरी है क्योंकि पालक में मिट्टी होती है बहुत ज़्यादा तो इसे wash करना बहुत ज़रूरी है तो हम इसे wash कर लेते हैं अच्छे से देखिए हम पालक को अच्छे से वाश कर लिया हमने 4-5 बार वाश किया आप इसे बलांच करेंगे तो ये गरम उबलते वे पानी में हम इसे डाल रहे हैं और सिर्फ एक मिनिट से कम समय में यानि तकरीबन 30 सेकिंड में हम इसे निकाल लेंगे और ठंडे पानी में डाल देंगे ठंडे पानी में इसलिए डालते हैं ताकि इसका जो कलर है वो बना रहे तो ये सिर्फ 30 सेकंड हमने बलांच किया और इसे ठंडे पानी में निकाल दिया तो देखिए ये हमने निकाल दिया तो सारे पालक हमने इसी तरह से ब्लांच कर लिया है अब इसे हम ग्राइंड कर लेंगे बिल्कुल स्मूथ पेस्ट में पालक में पानी होता है तो पानी मिलाने की जरुवत नहीं होती है तो देखिए बिल्कुल स्मूथ हम इसे पेस्ट में गणवर्ट कर लिया हमने तो यह हल्दी पेस्ट रेडी है और अब हम ले लेते हैं फ्लार तो यह हम आटा ले रहे हैं आशिरबाद आटा हम यहां पे तीन कप आटा ले रहे हैं और एक कप सेमोलीना यानी सूजी जो की कृस्पी बनाता है अजवाइन हाथ में क्रश करके हम इसमें ऐड़े यह वन टीस्पून हम लिया है सॉल्ट अकोर्डिंग टेस्ट पाउडर इमिल्क पाउडर से स्मुद और मुं में खुनने वाला बाती बना देता है यह हमने आधा कप हिया है कि मिल्क पाउडर और मैक्स कर देते अब इन सब पाउडर तो यह हम मिक्स कर देते हैं इसमें अच्छ से और अब हम इसमें डाल देते हैं 100 ग्राम बटर और इसको अच्छ से हम मिक्स कर लेंगे इसमें देखें बटर मिक्स हो गया है अच्छ से क्रमबल हो गया है ने बहुत ज़रूय आप घी भी यूज कर सकते हैं बटर हम सले यूज कर रहे हैं क्योंकि यह हमें सॉफट बनाना है बहुत और जब हम बेक शुच्छ दुचिस कर देंड़ तो बटर से बहुत अच्छ सॉफट ह हो जाते हैं तो यह हम आद इसमें एड़ कर रहे है प्यूरे प्यूरी पालक की तो यह एक कप प्यूरी बनी है तो हम एक कप प्यूरी पूरी यूज़ करेंगे इसमें देखिए कब प्युरी हमने पूरा एड़ कर दिया है इसमें और यदि जरूद हुआ तह थोड़ा पानी आड़ करके इसका डो लगा लेंगे थोड़ा सा पानी हम एड़ कर रहे हैं तो जितना पानी जरूद होगा डो लगाने में इस समय टाइट डो बनाना हमें यह देखिए डो रेडी है और हमने तक्रीबन एक कप पानी एड़ किया है यह बनकर रेडी है डो हम इसे 10 मिनिट का रेस्ट दे देते हैं तो फ्रेंड्स दसमेंट होगए है तो हम इससे घी एड़ कर रहे है और घी के साथ हम अच्छे से सथ तोड़ा सा मसल के और तो को रेडी कर beet और अब बना लेटे हैं इससे बाती यह देखें बाती रेडी है अनुद यह बाती है इसी तरह रेडी कर लेंगे और Oven को हमने preheat होने के लिए रखा है 210 द्रिगरी पे 10 मिनिट के लिए यह देखिए बाटी बिल्कुल रेडी हो गई है बनकर और Oven में हमने ट्रांस्टर कर दिया है और Oven को 210 द्रिगरी पे हम सेट कर रहे हैं 45 मिनिट के लिए तो देखें फ्रेंड्स 45 मिनिट्स हो गए और यह बाती फट गई है यह बेक है यह बाती बिलकुल रेडी है अब हम इसमें मिला देते हैं देसी घी आप जितना पसंद करते हैं उतना एड करें और अल्रेडी इसके अंदर बटर है और हम देसी घी के अंदर स्कॉच्छे से मे गी में डूबोके भी रख सकते हैं तो हम हेल्थ वाइस थोड़ा कम गी यूज कर रहे हैं अब एक बाती को हम हाथ से चूर के कर लेते मिला लेते हैं उसमें डालेते हैं कैस्टर शूगर ज़क नहीं तो आप चीनी को पीस कर बना सकते हैं और इसके साथ में इसको मिक्स कर अच्छे से और इसमें एड़ कर लेंगे घी और इसको वापस हम अच्छे से मिक्स कर देंगे आप चाहें तो यह मिक्सी में भी पीश सकते हैं तो यह इसी तरह से अच्छा लगता है जब आप हाथ से चूड के बनाते हैं साथ में हम हम थोड़ा सा चेवरा वाटर एड़ कर दिया हमने चूड मा रेडी है हमारा तो लेजिए फ्रैंड्स यह एस पेशल चूड मा आप देवाली पर जरूर बनाओं यह स्पिनिच बाती है और स्पिनिच बाटी से बनाओववा यमी चूड मा और साथ में 3 मिक्स दाल है तो साथ में है मिर्च के टिपोरे तो फ्रेंड्स ये जरूर बनाईए राजस्तानी डेली के सी बाय शेफ सोना एक इनौवेटिव प्रसेपी